उनपूरक बजट के साथ ही विधाई कार्य जो लंबित हैं वहाँ भी पूरे होंगे। उत्तरप्रदेश विधानमंडल ने अपनी कारवाई को सुचारूरूप से संचालित करने। गर्मामुपूर्ण तरीके से संसदिय लोक्तांत्रिक प्रणाली को पुष्ट करते वे बहत महत्वपूर्ण मुद्दों पर पिछले साड़े च्छे वर्स से चर्चा पर चर्चा को आगे बढ़ाने में एक नई सफलता प्राप्त की है। इसलिए साड़े च्छे वर्स के अंदर उत्तरप्रदेश विधान मंडल में कारवाई जिस गर्माम पूर्ण तरीके से लोक्तंत्र की सची भावनाओं का प्रतनिधित्व करते वे संबाद परिसंबाद को पुष्ट करते वे आगे बढ़ी है। वह लोगों के लिए कोतहल और आजसरे कब इसे भी बना हुआ है। क्योंकि यही सदन था जहां पर एक बार मारपीट की घटना भी घटी थुई थी। लेकिन आज यहां पर चर्चा पर चर्चा जन समस्याओं से जुड़ेवे मुद्दों को रखना। उनके निस्तारण की विवस्ता करना। यह सभी चीजों को लेकर के बहुत अच्छे तरीके से। यहां पर इस समय कारवाई चल लिया और मेरी अपील होगी। सभी मानने सदस्यों से। खास तोर पर विपक्सी दलों के सदस्यों से। कि जिस गर्मा पूर्ण तरीके से। उत्तरप्रदेश विधानमंडल डेश के अंदर वरतमान में चर्चा में है। उस गर्मा को बनाए रखने की जिम्मेदारी क्यों सप्तापक्स की नहीं विपक्स की भी है। हम उस गर्मा को बनाए रखने में अपना योगदान दें। और कोई भी मुद्दे हैं जनहित से जुड़े वे, जबलमेंट से जुड़े वे, लोग कल्यान से जुड़े वे, उत्तरप्रदेश से जुड़े वे, उन सभी मुद्दों पर सरकार चर्चा, परिचर्चा को तैयार है, विपक्स के द्वारा उठाए जाने वाले हर प्यारी के साथ वहाँ पर सभी लोग मौजूद रहेंगे, मैं इस उसर पर विश्वास करूँगा कि हमारे विपक्सी दलों के माननिय सदस्य भी सदन की गर्मा को बनाए रखने में अपना योगदान देंगे, और सदन की कारवाई को सुचार रूप से संचालित करने, जन अपने डंग से आगे बढ़ाने में अपना योगदान देंगे, मैं सभी मानने सदस्यों को जो आज इस सितकालिन सत्र का भाग बनने जा रहे हैं, उन सभी को मैं रिदय से स्वागत करता हूँ अब इनन्दन करता हूँ